हलो फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे युटूब चैनल सहोस अफ सलूसन्स पर दोस्तों जैसा कि पिछले वीडियो में हम देख रहे थे कि होटीपी क्लाइंट क्या होता है और होटीपी से क्या डिफरेंस होता है इसके बीच और हमने ये भी देखा था था कि実ем क्राइंट के कौन-कौन से मेथर होते है उसमें अमने देखा था दोस्तों इस वीडियो में हम आपके लेकर रहे हैं HTTP क्राइंट का gate method इसमें हम यह देखेंगे कि gate method को क्या concept होता है कैसे यूज करते हैं और इसका क्या यूज होता है तो दोस्तों आपको बता दूँं कि अगर आपने मेरा एक वीडियो है जो इसमें हमने subscribe और अपजरेबल के बारे में बता रखा है उसको आपको देखने की बहुत जरूरी है क्योंकि उसको देख लेंगे तब ही यह सारे वीडिय होगा इसलिए आप उसको एक पर विजिट कर लें उसका लिंक मैं इस वीडियो के description box में दे दूंगा तो उसको आप एक बार क्लिक करके देख लें उसके बाद यह वीडियो देखें ताकि आपको अच्छे से समझ में आए क्योंकि जो मैं practical करूंगा इस वीडियो टुटोर सब्सक्राइब करना चाहूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कैंडली आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बिल की आइकन को जरूर किलिक किजिएगा ताकि मैं जैसे कोई नया वीडियो डालू तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिले और आप हमेशा अपडेटेड रहें गीट मेथड जानने से पहले HTTP क्लाइंट के बारे में थोड़ा सा रिकॉल करते लेते हैं अपने नॉलेज को ताकि आपको अच्छे समझ में आए तो दोस्तो HTTP क्लाइंट जो है एंगुलर 4.3 वर्जन में इंट्रड्यूस हुआ था उससे पहले हम HTTP यूज करते थे और HTTP क्लाइंट जो है दोस्तो HTTP का ही इंप्रूड वर्जन है इसमें बहुत सारे कुछ फीचर्स आया जो कि हमारे सर्वर कम्निकेशन के लिए बहुत इजी हो गया मिंस कि HTTP क्लाइंट इसमालर इजियर एंड मोर पावर फूड लैब्रेरी फर मेकिंग WhatsApp request तो दोस्तों इंगुलर htp लैबजेरी जो है htp क्लाइंट प्रवाइड करते है जो कि सर्वर कम्निकेशन में यूज होता है और जो gate hack method है दोस्तोς PV क्लाइंट का एक method है और यह क्या करता है कि हम सर्वर से कम्निकेट करने के लिए एक HTTP URL लेता है, right, means कि gate का जो काम है दोस्तों कि हम server से कोई data gate करना होता है, तो हम gate method को use करते हैं, तो उसकी लिए दोस्तों यह क्या करता है, कि HTTP एक URL लेता है, तो we need to pass HTTP URL to HTTP या HTTP client gate method, right, और यह क्या करता है, दोस्तों कि यह हमें observable का instance return करता है, right, और observable क्या है, दोस्तों, RxJS library से हम import करते हैं, observable को, जैसा कि मैं आपको बताया था कि server communication में हम observable set कर लेते हैं, जो कि हमारा server से जो request और response का जो responsibility होता है, observable के आपास आ जाता है, तो यह क्या करता है, दोस्तों कि हमें, जैसे HTTP gate method में URL पास करते हैं, तो क्या करता है, कि यह हमें observable का एक instance return कर देता है, right, और उस response को हमें जिस component या service में use करना होता है, तो वहाँ पर उस observable को हम subscribe कर लेते हैं, right, यह concept होता है gate method का, right, और HTTP client, जब भी हमें gate method use करना होता है, दोस्तों, तो हमें HTTP client को import करना होता है, right, HTTP client use करते हैं, और HTTP client use करने के लिए हमें HTTP client module को अपने application का जो main module होता है, app.module.ts file उसमें हम import कर लेते हैं, HTTP client.module को, right, और HTTP client का जो कुछ method होता है, दोस्तों, gate, post, delete, put, यह सारे चीज़ों को हम एके करके देखेंगे, अलग-अलग वीडियों में, क्योंकि हम इसमें practical करना होगा, right, एक वीडियों में तो possible ही नहीं है, क्योंकि बहुत लंबा खिच जाएगा यह, right, तो आगे तो यहां पर थोड़ा सा हमें, एक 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 जामपल दिखा रहा हूँ, यहां पर, कि gate का कैसा code बनता है, ताप यहां पर देख सकते हैं, gate में एक URL हम पास करते हैं, यही मेन होता है, दोस्तों, कि जो कि हम URL किसी service का API का किसी का URL दे सकते हैं, यहां पर, service communication के लिए, यहां पर option होता है, यहां पर option में, जो header होता है, observe होता है, परम होता है, report progress होता है, response type होता है, एक एक चीज़ का अलग अलग मतलब होता है, इसको भी हम pass कर सकते हैं, depends on your requirement, right, but हमें URL जरूरी होता है, pass करना, यह आप pass करे हैं, ना करें, कोई जरूरी data होता है, उसको हम pass करते हैं, right, जो कि हम data pass कर रहे हैं, उसका क्या work है, उस data का, meta data मतलब होता है, data of data, information about data, right, उसको हम pass करते हैं, जिससे कि हमारा server का connectivity में, मदद मिलता है, server को, उसको identify करने में, मदद मिलता है, right, और दोस्तो, observe होता है, क्या की, इडिफाइण, वेदर रिवान्ट, complete response, right, यह complete response को define करता है, इसमें कोई श्राइन करना होता है, value को, observe property में, जैसे की response हम एसाइन करते हैं, complete response के लिए, right, उसी तरीके से यह क्या observe क्या करता है, कि हमें, उसमें, value pass करते हैं, और यह हमारे complete response क को define करते है राइट पर हम क्या होता है दोस्तों कि यह हमारे परम टाइप होता है इसमें परामिटर पास करना होता है URL के साथ Gets request के लिए तो इसमें परम हम यम्ट करते है है राइट को इंपूर्ट करना होगा राइट मैं अब दिखाऊंगा प्राइट कल में अब रिपर्जेंटेशन आप एनी सेट ऑफ वैलू ओवर एनी अमाउंट अब टाइम तो अब जरेबल क्या करता है दोस्तों कि हमें रिस्पॉंस और से रिक्वेस्ट को अब्जर्ब करता है उसकी रिस्पॉंस पिलिटी लेता है कुछ समया टाइम के लिए राइट तो दोस्तों इसकी बाद हम देखते हैं कि हम एसी टीप क्लाइन्ट को कैसे इंजेक्ट करते हैं तो इसके लिए दोस्तों हमें क्या करना होता है कि पहले तो हम एंगुलर लास्त कमण्ट स्सेटीवी नहीं होगा सब्सक्राइब में सब्सक्राइब करना है तो वहां क्या करेंगे stitch Shore और तभ को को इंपोर्ट कर लेंगे उसके बाद में क्रिछिए कर देंगे मिंस्किन चान। क्लाइंट को हमारा सब्सक्राइब करनी के लिए commencer comparison के लिए god उसके बाद हम क्या करते हैं कि जैसे एक मेथर बना लेंगे दोस्तों यह अब जरेवल टाइप का होगा राइट और यह निका मतलब कि कोई भी डेटा टाइप रिटर्न कर सकता है यहां पर मैं आपको एक्स्टेंडर वे बताऊंगा कि कैसे हम कोई टाइप बना लेते हैं जि दिष्णमेंश में हम देखें दिस डोटर युवरेल पस्कार रहे हैं राइट मिन्स कि यह राइटर युवरेल जो है ये किसी एप्सी इबच्टर के यहा पर हम हमी वाइल पास करेंगे और वीत बनाते हैंiyoruz कर रेंगे मिन्स कि जो दोस्तों यही eensason sist Orlando करेंगेगा और अगर आप चाहते हैं कि अगर आपको किसी अगला अधर लेंग्वेज में mbc या.net को वहां समें API ना बनाकर इन बिल्ड ही API बना लें तो चीजे में आपको बताऊंगा जो कि आपको किसी अधर लेंग्वेज पर डिपेंडेंस होने के जुरत नहीं रहेगी आप किसी भी डिजाइनर हो या भी किसी लेंग्वेज के डेवलपर हैं तो आप इसको देखकर आपना API अपने अंगुलर के अंदर ही बना सकते हैं क्योंकि अंगुलर क्या करता है दोस्तों कि एक इन-मेमरी बेव API प्रोवाइड करता है जिसको यूज करके हम अपने डेटा को टेस्ट कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों चलते हैं इसको प्रैक्टकल करके देखते हैं कि कैसे हम API बनाते कैसे हैं और इन-मेमरी बेव API होता क्या है उसको देख लेते हैं उसके बाद step by step हम देखेंगे कि कैसे gate method को यूज करते हैं उसके बाद लास्ट में ब्रावजर में यह देख लेंगे कि हमारा डेटा कैसे सो होता है राइट कि अगर हम अपने अप्लिकेशन को टेस्ट करने के लिए हमें किसी न किसी बेव सर्विस की वारल की जूरत होती है राइट औ अप्लिकेशन को कि हम कैसे data क्ट-धशल करते हैं तो भोही हमने यहां बता रहे कि में बेड़ एप्लिकेशन और अप्लिकेशन in युज रडवzić करने के जरूत होती है उसको हम किसी ने किसी लेगेंज में राइट करना होता है बट एंगुलर क्या करता है दोस्तों कि हमें इन मेमरी बैब API प्रवाइट करता है जिसमें एक बैब सर्विस वरल देता है उसको हम यूज करके हम अपने अप्लिकेशन को टेस्ट कर सकते हैं उसमें कुछ डमी डेट इन्स्टॉल होता है आई के जगप आप इंस्टॉल भी लिख सकते हैं सिंपल इन्पीम आई एंगुलर इन मेमरी बैब API एड़ेट 0.5.3 से यह पार्टिकुलर हमने बर्जन का नाम दे रखा है आप यहां बर्जन का नाम देंगे डॉट डॉट सेप करेंगे तो आपकी ज यह है हमारा प्रोजेक्ट इसमें हम क्या करते हैं सबसे पहले हमरा स्टेप होगा कि हम इसमें बेब API के लिए जो एंगुलर मेमरी बेब API प्रवाइट करता है उसको हम इंस्टॉल करेंगे पहले राइट तो यहां बात आती है दोस्तों कि हमें क्या कौन सा कमांड लिखना नहीं होता है तो हम यह कमांड लिखेंगे कि npm और हमने बोला था कि आई राइट आई या इंस्टॉल कुछ भी लिख सकते हैं आप यहां पर फिर एंगुलर कि डैस इन कि मेमरी डैस बेब डैस एपी आई उसके बाद दोस्तों एड रेट और वर्जन का नेम देंगे 0.5.3 उसके बाद दोस्तों डैस डैस से राइट अब फिर इंटर क्लिक कर देंगे दोस्तों तो इससे क्या होगा कि हम आप देखेंगे थोड़े दिर में हमारे इस प्रोजेक्ट में देखें इंस्टॉल होना शुरू हो गया और इंस्टॉल कर देगा प्रोजेक्ट में राइट यह थोड़ा सा टाइम लेता है एक यह दो मिनिट लगेगा इसमें कि इंस्टॉल हो रहा है आप देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों यह इंस्टॉल हो चुका यहाँ पर आपने बता दिया देख लिए कि आप देख लिया कि आपने कि एड़ेट वन पैकेज इन इतना राइट और यह बता दिया कि प्लस एंगुलर इनमेमरी बेब अप्याइट मिन्स कि हमारे प्रोजेक्ट में इस्टॉल हो चुका है अब हम इसको इजली यूज कर सकते हैं अपने अप्रिकेशन में तो बात आती है दोस्तों कि हम इसको कैसी यूज करेंगे तो चले मैं इसको एक एक करके step-by-step आपको समझाओंगा जिसे आपको समझने बहुत यसानी होगा और आप इसको देखकर आप अपने अप्रां ओपन करेंगे इसको आप सांति सात राइट करके बना भी सकते हैं तो सांति सात अप भी सात प्रेवसÁं और तो सांति सात आतमय प्रैक्टिकल कर सकते को आप जहां से आप हर जितने भी मेरे वीडियों सब के वीडियों का अप वहां से दॉनलोड कर सकते हैं Right तो चलिए दोस्तो हो अगले सटेप पर देखते हैं कि आगे हमनों क्या करना होगा यह बाद हम क्या करेंगे कि दोस्तो एक हम ठेस्ट करने के लिए टेस्ट db के create करेंगे create db जाप देख सकते हैं यहाँ पर कि हम उसके लिए क्या करना होगा दोस्तों कि in memory db service को हमें import करना होगा angular in baby api से और उसमें हम export करेंगे test data implement यह हमारा यह class मनाएंगे export class और उसके test data करेंगे उसको आयरे टाइप का बोल सकते हैं टेबल नहीं बोल सकते क्योंकि आप प्रिंटिंड पर काम कर रहे हैं आप आयरे बनाएंगे यहाँ पर आइडी इस तरीके से हम तीन डिटेल से आपके जितने मर्य उतने डिटेल जा सकते हैं बुक का और उसके वर रिटर्न करा लेंगे बुक.डुक कॉलन बुक डिटेल से इसको हम रिटर्न करा लेंगे इस बुक में चला जाएगा और इस बुक को हम जाके आगे एज करेंगे तो चलिए पहले आपको यह दिखाता हूँ कि इसको कैसे create करेंगे रैट तो दोस्तों उसके लिए हमें क्या करना हुआ कि आप तो पता ही यह सर्षी के अंदर आप होता है आप के अंदर दोस्तों हम क्या करेंगे के right-click करके एक फाइल एड करेंगे और उसका नाम दे लेंगे दोस्तों हम क्या है टेस्ट लख लेते हैं टेस्ट डाटा राइट डॉट टी एस मिन्स के हम टी एस फाइल बना रहे हैं और इंटर मार देंगे यह हमारे टेस्ट डेटा आ अब हम इसमें क्या करेंगे दोस्तों कि इसमें हम बनाएंगे उसको इंपोर्ट करेंगे और टेस्ट क्रियेट डीबी करेंगे राइट इसके लिए क्या करना होगा हमें इंपोर्ट और इंपोर्ट में अपको पता ही है कि कर्ली ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं जो इंपोर्ट करना अगता है तो अब सबसे प arguably कहां से हम इंपोर्ट करना होगा उसके बाद इसली पहब फेच हो जाएगा वहां से यहां पर लिखेंग साथCome अग्यूलर देखिए यहां पर अपने आप आ भी गया इंगूलर इन मेमरी बेब पि आई राइट यहां पर हम कॉलन लगा देंगे सेमिकॉलन उसके बाद आप यहां पर जैसे लिखेंगे न तो जिसको करना है अपने आप आ जाएगा इन इन मेमरी इन होगा यहां पर आई एन यहां पर हमने इम साथ क्लिक कर गया थे इन मेमरी अब यहां पर देखिए इन मेमरी क्यार करना में डीवी सर्विस डीवी सर्विस देखिए आ गया इसको हम कर लेंगे राइट अब क्या होगा दोस्तों कि अब हमें इसको आगे यूज़ कर अब हमें क्या बूल रहा है अब हम जाएंगे नीचे अब क्लास बनाएंगे एक्सपोर्ट क्लास उसके बाद हम लिखेंगे टेस्ट डेटा से बना लेते हम टेस्ट डेटा बना लिए हमने और इसमें कलगा हैं की सभलान लगों टीव हमें एंपलीमेंट करें किसको करने हमें इन मैम्मारी डेटा का राइट अ को कि च्भी सर्विसकों कर लेते हैं इसके बाद हम क्या लिखेंगे कि भी कर लिखें दोस्तों और आपको कोड की जोड़े था हमारे comment box में अपना email id दे दे सकते हैं हम आपको code भेज सकते देंगे इसको इसके बाद दोस्ते हैं अपर हम लिकेंगे भूख details में वाइट उसके बाद हम इसमें डाल देंगे जिसने भी आबब दोस्तों आप हम data बना रहे हैं जीतना भी data आप हम data बना लेंगे एक क candy कर्ली प्रैकट के अंदर i.d. आप यां पर जैसे angular अंगुलर वाई सोहो सोट राइट उसके बाद आप कैटेगरी ले सकते हैं जो भी डेट आपको लेना है कैटेगरी ले लिए इसमें आप ले सकते हैं कि एंगुलर अब इसको मैं कॉंपी करके आपको एक एक करकर बना जाता हूं कि कोंपी करके हम बना लेते हैं आगे डेटा ताकि टाइम बचे कोड करने का यहां पर हम कॉममा देंगे लास्ट मे और एक बना लिया फिर कॉम्मा एक और डेटा बना लिए अब इसका नेम चेंज करते लेंगे दोस्तो हम आप ने इसका 102 कर दिया हमने यहां पर हम कुछ और ही बुक का नेम ले सकते हैं जैसे core.net हुआ यहां पर भी कुई और बुक ले सकते हैं अपने मर्जी से यह हमने एंगुलेट लिख दिया है इसका आप एंगुलर लिख लीजिए एंगुलर टैपिंग मिस्टेक है यह कोई दिकत नहीं आप यहां पर यह अब हमने क्या कि दोस्तों कि यह हमने बना लिया अपना एक डेटा राइट अब हम इसको हम कट कर लेंगे और यहां पर इसको लिख कर सेमिक्राउं दे देंगे तो देखिए जो भी एरा टाइप का रहा था वो हट गया अब हमारा यह डेटा बन चुका है इसको रिटर्न कर लेंगे रैट यहां पर हम रिटर्न कर लेते हैं रिटर्न इसमें हम लिख लेंगे बुक्स और इसमें रिटर्न कर लेंगे बुट्टेल्स को रैट इसको हम रिटर्न किया और यहां पर सेमिक्राउं हो गया तो दोस्तों यह हमारा देखिए सारे यहां पर सभी हट गया रहा था और यहां पर जो हमारा एक db type का create हो चुका है इसको हम आगे उच कर लेंगे उसके बाद दोस्तों अब क्या करते हैं कि यह हमारा एक तो बन गया हमारा API अब इसके लिए हम एक service create करेंगे इस service में इसके URL को हम उच करेंगे तो दोस्तों यहां पर क्या करते हम कि यहां पर NG G से generate होता है उसके बाद हम लिखेंगे service या फिर आप एस भी लिख सकते हैं राइट service हो गया और हम बना रहे हैं book name से राइट बूक नेम से में service बनाया अब इस पर क्लिक करेंगे ति क्या करेंगा कि हमें एक service create कर देगा है था था टाइम लगता है इसमें दोस्तों आप देख सकते हैं कि create हो चुका है दो फाइल बना एक तो book.service.ts file और book.service.specific.ts file होता है वो बन गया आप इसका यहां पर भी देख सकते दो फाइल बन चुका है तो हमें जो book.service.ts file है इसमें हम बनाएंगे राइट इसमें हम क्या करेंगे दोस्तों को जो API का URL है उसको यूज करेंगे राइट और फिर उसको हम यूज कर लेंगे अपने वाले वीडियो में बताया है कि जब भी हम अप्जरेवल को वीज करना होता है अपने service के अंदर तो क्या करते हैं अप्जरेवल को इंपोर्ट करना होता है राइट कि जो rxjx लाइब्रेरी के अंदर आता है उसको हम पहले input hdp client और अप्जरेवल को अब यहां पर हम देंगे और यहां पर लिख लेंगे http क्लाइंट http क्लाइंट राइट अब यहां पर अब उसके बाद हम इंपोर्ट कर लेते हैं दोस्तों अब जरेवल को इंपोर्ट प्रॉम आरेक्स जेक्स आरेक्स जेक्स के अंदर अब जरेवल आता है अब जरेवल राइट और यहां पर हम अब जरेवल को इंपोर्ट कर लेंगे है अब जरेवल को रइट अब हम इसको रज़ कर सकते हैं अब हम क्या करेंगा सबसे पहला काम क्या हो हमारे देना हक्र सरवीस पंच चुगा में से इसके अंदर पहला काम होगा हम एक वगा Yowarro देलते हैं राइट बूक कि वारल कि भूक कि वारल राइट इसमें क्या करें दोस्तों कि API का हम देल लेते हैं जो हमने इंस्टॉल किया दोस्तों उसका API बनता है आप वारल बनेगा अपर यह बन गया हमारा API है अब देख सकते हैं जो हमारा जो बुक्स रिटर्न कर रहा था इसको हम कॉपी कर लेंगे इसको लिख लेंगे यहां पर ताकि नेमिंग कन्वेंशन भूक्स होगा यहां पर अब यह हम जैसे को इच करेंगे दोस्तों तो इसके लिए हमें क्या करन होगा इंपोर्ट भी करना होगा बुक को राइट तो इसके लिए हम क्या करेंगे यहां पर जो हमारा टीएस फाइल बना होगा है इस बुक का इसको इंपोर्ट करना होगा हमें इसको import जो हमारा service बनेगा दोस्तोς इस service को इंपोर्ट करें यह पर पर Allah peta ce death menu पहले नमकरते हैं कि यहां पर constructor constructor के अंदर हमें क्या करना होगा कि यहां पर लिखेंगे प्रायवेट और यहां पर हम HTTP क्लाइंट करेंगे आपको पता है कि पहले हम 2 में 4.3 से पहले HTTP खरते थे सिंप्ली लिकर हम 4.3 के बाद हम HTTP क्लाइंट युच्छ करने लगे हैं कुछ इस्ट्रा फिचर्स आए हुआ है इसमें उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे एक function बनाएंगे और इस function में हम अब जरेबल उच करेंगे तो इसका क्या नाम लेते हैं कुछ लेते हैं get books from store इस तरीके से कुछ बना लेते हैं इस जो बराई अब्सरों कि श्ट्रॉ यह बना लिए हमने और इसमें हम अब्स स्पेंट कर लेंगे हां पर कॉलन की हमने और up serible, उज़ करते हैं, right, observable, और इसमें दोस्तों हम pass करते हैं, जिसको use करना है, किस type का observable बना रहे है, right, तो दोस्तों हम यहाँ पर any भी लेख सकते है, लेकिन हम एक type, extendर भी क्या होता है, कि type बना लिस टाइप का data हमें, रिटर्न करना होता है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे बुक टाइप बना लेंगे एक टाइप में क्या करेंगे एक टाइप का बुक बना लिए हमने इसको हम एक टाइप बनाएंगे अलग से मैं बताऊंगा कैसे बनाते हैं इसको और यहाँ पर ऐसे कर लिया उसके बाद इसके dot http जो कि हमारा ये http हमने बनाया अभी राइट स्टीटीपी और dot gate HTTP का जो मेथड होता है आपको पता ही है तो हम stp client का मेथड यहां पर दोस्तों आपको पता दूं कि stp जो लिखा है आपको कुछ भी variable का नेम रहा है यहां पर तो यहां पर आप आप गेट एक्चली हम जो यह गेट मेठर बना रहे हैं HTTP क्लाइंट का मेठर बना रहा है राइट या फिर आप HTTP बोल सकते HTTP का मेठर बना रहे हैं तो उसके बाद इसमें हम पास करेंगे क्या रिटर्न करेगा अगर यहां पर अब्जिरेबल का यहां भी यह निले सकते हैं अगर आपने बुक टाइप बना रखा है तो हम बुक लेंगे उसके बाद हम इसको बंद करेंगे और हम रिटर्न करा देंगे इसमें इस टॉट को बोक युवारल राइट जो हमने उपर बुक युवारल बनाया हम इसको हम रिटर्न करा हमारी एक से सर्विस बंद गए यह सर्विस क्या करेगा कि भुक युवारल में में पास करना दिए और वाल को क्या करेगा कि इसको पूरे जोसरी बात क्या है तो एक टैप बना लेते हैं उसके लिए कि हमें क्या देखिए, आप एर टाइप का रहा है कि इसका टाइप बना नहीं है, इसके लिए क्या करेंगे दोस्तों कि हम यहां पर एक टाइप बना लेते हैं, new file और यहां पर हम लिख लेते हैं, book.ts, right, inter मारेंगे, हमारा यह book बन जाएगा, और यहां पर क्या करेंगे, export, book, और इसमें हम क्या करेंगे, बना लेंगे, id ले लिया, हमने, जो जो हमने वहाँ पास किया था, जिस तरह का data है, हमारा उस तरह का बना लेंगे, हम यहां पर number, number, semicolon, फिर हमने name लिया था, उसमें, इसको string ले ले लेते हैं, name testing आता है, उसके बाद हमने इसने category लिया था, category, और यहां पर हम लेंगे, string, string, दोस्तों, यह मैं जो कहां से लिया था हूँ, जो बता रहा हूँ, आप यहां पर देख सकते हैं, जो हम data बना थे, आप यहां पर देख लिजिए, id, name और category लिया था हमने, right, आप इसको copy करके यहां पर लिख सकते हैं, ताकि कोई naming convention में प्लम ना हो, यहां से copy, और यहां पर हम इसको paste कर लेंगे, right, इसको हमने save किया, यह हमारा बन गया, type, अब हमारे इसमें जाएंगे, तो इसको save करेंगे, और यहां पर हमें उसको import करना होगा, अभी देख यहां पर issue आ रहा है, क्योंकि बोड़े कर नोट फाइंड, ता हम हमें आप इसको import कर लेंगे book को, import, यहां पर हम import करेंगे book को, और from slash dot करके लेते हैं, फोल्डर अंदर है यह तो यहां पर लिखेंगे book, right, यह हो गया हमारा, अब इर चला गया, आप देख सकते हैं, इसको हमने save किया, मिन्स कि हमारा एक service, पहले हमने क्या किया कि एक web API बनाया, मिन्स कि हमने data create किया, उसके उस URL को हमने service के अंदर इश किया, right, अब जब भी बस्तों service बनाते हैं, तो हमारा first काम होता है, को इसको app.module.ts file में हमें import करना होता है, और declare करना होता है, right, तो इसको हम चलेंगे app.module.ts file में, और यहां पर जाएंगे दोस्तों, यहां प्रम क्या करेंगे, कि import करते जाएंगे, import, import, हम सबसे पहले तो इस service को import कर लेते हैं, जो हमारा book service है, पहले क्या करते हैं, कि प्रम लिख लेते हैं, from book service, तो उसके बाद यहां पर book service अपने आप आ जाएगा, उसके बाद क्या दो करते हैं, दोस्तों कि API को भी इंपोर्ट करना होगा, import, import, from, angular, bbpi, और इसको अनपोर्ट कर लेंगे, इसमें, in-memory, bbpi, in, इसमें दिख नहीं रहा है, in-memory, ip module, इसको हम ले लेंगे, right, API module होगया, उसके बाद दोस्तों हम test data को भी import कर लेते हैं, जो भी हम बनाते हैं, दोस्तों, component, service, सबको, ip.modular के अंदर हम क्या करते हैं, उसको import कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम declare कर लेते हैं, उसके बाद हम क्या करेंगे, दोस्तो, import test data को हम कर लेते हैं, from.test data, semicolon, और इसमें हम क्या कर लेंगे, test data को हम रख लेंगे, right, यह हुगा हमारा जैसे import कर लेंगे, दोस्तों इसके बाद हम क्या करेंगे इसको एक और हमें इंपोर्ट करना होगा कि इसको कि http client को हमने इच किया है तो इसको भी हमें आपर इंपोर्ट कर लेते हैं http client module को यहां पर हम रखेंगे from at the rate angular angular slash common slash http right और इसमें हम http client module को हम ले कर लेंगे http की एक लाइन्ट मोडूल राइट अब हम इसको क्या करेंगे दोस्तों कि declare कर लिया हमने तो इसको इंपोर्ट कर लेते हैं इंपोर्ट के अंदर जाएंगे कॉमा इसमें हमने लिखेंगे http client http client module कॉमा पिर हम इन मेमरी को भी कर लेंगे कि इन मेमरी बेव अपिया मोडूल डॉट कर लेते हैं और रूट होगा भी कहते सब्सक्राइडर के अंधुर्ड के अदर डालते हैं यहां पर based को रख लेंगे बुक अब आपने अप्रिकेशन के नाम दे सकते हैं ओद उसके बाद हम क्या करेंगे एक वरीबल बनाएंगे आपने बॉक का a rsạoFc न आधि आघिस ने बॉक क्या कर लेते हैं कि बूक टाइप कर ला दे जो हमने भी टाइप बनाया था इसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे कि फिर उसके बाद में लेते हम क्या करेंगे कि उस कर लिएते हैं जिसको यूज करना वूक सर्वीस हमने बना रखा है वूक सर्विस रैइट यह होगी हमारा कंस्ट्रक्टर क्योंकि जैसे या अपने अपने अपनी सर्वीस को कॉल कर लेगा उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम सब्सक्राइब यूज इसको हम यूज कर लेंगे यहां पर फंक्सन बनाया इसमें हम क्या करेंगे दोस्तों कि इसमें दीस डॉट यहां पर हम सब्सक्राइब यूज करेंगे दोस्तों जो हमें रिस्पोंस आएगा अब जरेबल से उसको यूज करने के लिए यहां पर इस डॉट बुक सरविस जो ह देखिए यहां पर आगे subscribe उस subscribe करने का तरीका यह होता है कि उसकी method के अंदर हम pass कर देंगे books और यह subscribe करने का keyword होता है this.softbook जो हमने यह पर variable लिया right equal to books कि इसके बाद हम कॉलने दिये right और इस method को दोस्तों हम on init पर call कर लेंगे right एक on init बनाते हैं ng on init right इस पर हम इसको इस method को call कर लेंगे और यहां पर हम क्या करेंगे दोस्तों कि दिस डॉट कि डॉट कि डॉट कि डॉट गेट कि शॉफ्ट बुक्स कि रइट इसको हमने कॉल कर लिया और इसके बाद यह था हमारा हो गया दोस्तों इसको हम सेव कर लेते हैं यह हमारा बुक का टाइप यहां कर रहा है करनोट फ़ैंड है पहर में इंपोर्ट करना होगा बुक को इंपोर्ट यहाँ पर हम भुक को इंपोर्ट कर लेंगे अधिया प्रॉम इस चला जाएगा है यह हो गया दोस्तों इसको हम सेफ करें तो उसके बाद हमारा काम बचाता है थोड़ा सा HTML पर जहां पर इसको में सो करना है यह सारे चीज़ें तो हम अटा देते हैं यहां से इसे कोई जुरत है नहीं यहां पर दोस्तों हम यूवेल ले लेते हैं इसके अंदर एलाई के अंदर हम सब बाइंड करके दिखा देते हैं डेटा लाई के अंदर क्या करेंगे दोस्तों एंजी फॉर ले लेते हैं एंजी फॉर एक्वल टू लेट लेट बीके ओफ यह वर्यवल हमने बनाया गेट यहां पर सॉफ्ट बूक है ना सॉफ्ट बूक्स जो हमने बनाया था भी लेट और हम क्या करेंगे अब बाहिंड करेंगे डी में का करेंगे जींग देंगे बीके डॉट इंट्रीशन याप युच चर रह वाधावर आप देख रहे हैं अबँग के डॉट ॉट इंडै कमा को में में बाइं करेंगे इंट्रपोलेशन के अंदर अंदर ही हमारा होगा इंट्रपोलेशन के अंदर बीके डॉट नेम कॉमा फिर हमने काटेगरी के अंधर हमने क्या किया इंट्रपॉलेशन हमने उच किया बीके डॉट का टेगरी राइट यह हमारा हो गया अब यहां क्या step यूज किया मैं आपको एक बार फिरीपीट करता हूं यहाँ पर या इससे पहले मैं आपको इसको रन करा कर दिखाता हूं कि रन करने के बाद क्या दिखता है डेटा तो उसके लिए दोस्तों हमें क्या करना होगा एंजी सर्व करेंगे यहाँ पर और इंटर क्लिक करेंगे यह थुद्धा टाइम रहता है उसके बाद इसको सर्व करेंगा इस कंपाइल वर्ट यह एरर दे रहा है दोस्तों क्यों कि क्या बोलड़ा है कॉमा होगा एप डॉट मोडिल लोट इस फाइल इस पर एक क्लिक करके हम जा सकते हैं कंट्रूल के साथ यहां पर हमने शेमी कॉल लगा रखा है जबकि हम पर कुछ नहीं होगा इसके बाद हम सेब करेंगे और रॉन हो गया अब ही हमने देखा एक साइद यहां पर इसु है यहां पर एन जी फौर में दोस्तों हमें साइफ जो होगा कैपिटल होगा अब इसको सेब करेंगे और आपर data देख सकते हैं कि data आ चुका है मिंस की हमारा data run हो जुका है ठीक है मिंस की हमने क्या किया बेव API से हमने service बनाया service बेव API को हमने उच के URL को उसको अपने data को सो करा है राइट यह सारे चीज़ें हो सकते हैं आपके फ्रह से देखा फिर भी आपके माइंड में कोई कंफ्यूजन हो दोस्तों हमारे कमेंट बक्स में जरूर सेयर करें ताकि हम आपके कंफ्यूजन को दूर कर सके अगर आप बिल्कुली कॉर्परेट लेवल का नौलेज रखना चाहते हैं आप चाहते हैं कि आप बहुत ही बड़े कॉर् कोई नहीं डालता है यह सारे पेड होते हैं और क्लास में बहुत ही कॉर्परेट लेवल का नहीं मिलेगा कोई नहीं डालता है यह सारे पेड होते हैं और क्लास में बहुत ही कॉर्परेट लेवल का पढ़ा जाता है हमारा क्लास जो है इसी चीज़ के लिए फेमस है कि हम कॉर्परेट लेवल का ट्रेनिंग देते हैं इसके अलावा हम आपको सिखाएंगे अंगुलर मैटेरियल और बूटेश्टे भी कैसे यूज करते हैं अं मैं प्रेंस आपको लेते हैं बबरेट क्लास जो हैक देश अगर आप कहीं से पढ़ते हैं दो तरीके हिर से अगर आप मांग लेजिए आप इसींचूट पढ़ने जाते हैं, तो इस चूट में आपको कौन पढ़ाता है? एक तरीके से वो टीचर होगा, लेकार, शनकी है ये ये है कि इस इस फेकली कौन बनता है जो स्ट इंड़स्टी में जॉब नहीं ले पाता है, जो खुधी जॉब नहीं ले पाया, तो आपको क्या training देगा वो आपको एक बूक वाला knowledge देकर आपको भेज देगा लेकिन आप वही पढ़के आप जब जाते हैं company में काम करने तो आप वहाँ पर काम नहीं कर पाते हैं फिर आपको भाग कर अच्छे सा study करना पड़ता है या फिर तो आपको आप काम नहीं कर पाएंगे बुरियत फिल करेंगे या फिर आपको निकाल दिया जाएगा और हमारा class किसली famous है क्योंकि हमारे हैं कोई teacher नहीं है हमारा जो team है जो हम लोग है किसी ने किसी बड़े MLC में काम करते हैं तो हम लोग वही चीज अपने training में provide करते हैं जो directly corporate में किया जाता है काम किया जाता है रियल चीजे हम आपको बताते हैं इसलिए हमारा class famous है जो हमारे हाँ से training ले लेता है उसको कहीं भी interview करेक करने में कोई भी problem नहीं आता है अगर आप join करना चाहते हैं तो हमारे website का link इस video के description box में है आप उस पर click करके अभी visit कीजिए हमारे website sahosop.com पर और अपना batch चूच कीजिए चेकाउट कीजिए और class join कर लीजिए कल सहीं अपना class आप join कर सकते हैं अगर आप inquiry करना चाहते हैं तो हमारे official mobile numbers भी available है वीडियो के description box में या इस video के screen पर भी आपको नीचे में दीख रहा होगा हमारा mobile number आप turn call कीजिए inquiry कीजिए और class join कीजिए